तो बेटा आज का हमारा टॉपिक रहेगा ग्रुपिंग ऑफ सेल्स या कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स या अरेंजमेंट्स ऑफ सेल, ठीक है। तो जैसा कि आप पहले भी पढ़ चुके हैं कि हमारे पास तीन टाइप की ग्रुपिंग ले सकते हैं आप, चाहे कैपेसिटर की पढ़ ली आपने या रेजिस्टेंस की पढ़ ली या अभी आप सेल की पढ़ रहे हैं। तो एक टाइप आ जाएगी कि कैसे आप सेल को सीरीज ग्रुपिंग में कंबाइन कर सकते हो, फिर कैसे कर सकते हो आप पैरेलल ग्रुपिंग में भी कर सकते हो, और थर्ड वन आप मिक्स ग्रुपिंग, मिक्स का मतलब हो गया सीरीज और पैरेलल दोनों ही फॉर्म में आप सेल की ग्रुपिंग कर सकते हैं। अब अगर हम सेल की बात करें तो सेल आपने देखा था पॉजिटिव, नेगेटिव और ये इंटरनल रेजिस्टेंस है ना, तो ये पूरा ही एक यूनिट जो है इसे आपने सेल बोला था। ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं पॉजिटिव, नेगेटिव और इंटरनल रेजिस्टेंस को ऐसे उसके ऊपर, ये इंटरनल रेजिस्टेंस होती है और सेल की ई एम एफ ई, ठीक है। तो मैं पहले केस ले लेता हूँ कि मानकर चलिए कि मैं सेल की सीरीज ग्रुपिंग को पढ़ रहा हूँ पहले, ठीक है। तो मैं पहले दो सेल का केस लेता हूँ, टू सेल्स, फिर जनरलाइज कर लेंगे, ठीक है। तो अगर हमारे पास सेल सीरीज में है तो कैसे जोड़ सकते हैं, जहाँ तो हम ऐसे जोड़ सकते हैं पॉजिटिव नेगेटिव है ना, और ये उसकी इंटरनल रेजिस्टेंस, और फिर पॉजिटिव नेगेटिव ये उसकी इंटरनल रेजिस्टेंस, और इन दोनों टर्मिनल के अक्रॉस आप एक कंडक्टर जोड़ दिया है ना। मान के चले इस सेल की E M F E one, internal resistance R one, इस सेल की E M F E two, internal resistance R two है ना, तो इस और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस are. इस केस में क्या होगा कि टोटल ई एम एफ कितनी हो जाएगी सेल की, तो टोटल ई एम एफ हो जाएगी E one plus E two. हाँ, ये माइनस भी आ सकता है कभी, अगर ऐसे हो पॉजिटिव नेगेटिव और फिर नेगेटिव पॉजिटिव है ना, तो फिर उनको माइनस कर लेंगे, अदरवाइज पॉजिटिव हो जाएगा। टोटल रेजिस्टेंस पूरे नेटवर्क की कितनी आ गई, तो इसका मतलब हो गया एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर और इंटरनल रेजिस्टेंस आर वन और are to दोनों सेल की, मैंने दोनों को सम कर दिया। और अगर मैं ये बोलूँ कि टोटल करंट कितना आया, it means total E M F divide by total resistance. तो इस तरीके से आप सीरीज अरेंजमेंट में करंट निकाल सकते हैं, राइट। मैं अगर इसको ही जनरल कहता हूँ फॉर जनरल केस है ना, आ, मान के चलते हैं कि एन सेल का केस ले लेते हैं आप, हैं, जनरलाइज करके, और सभी का इक्वल ईएमएफ है एंड इक्वल इंटरनल रेजिस्टेंस है, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, आप एन सेल लगाए हुए हैं, सभी सेल का ईएमएफ इक्वल है। इस केस में देखिए क्या होगा, अगर ई पहले का भी ई दूसरे का भी ई एन सेल लगाए हुए हैं तो टोटल ई जो है, total E M F N E हो जाएगा। एक्सटर्नल रेजिस्टेंस तो एक ही रहेगी सभी सेल के लिए, ये भी आर ये भी आर, ऐसे एन लगाए हैं तो टोटल हमारे पास एन आर, ये एन सेल के लिए करंट हो जाएगा, किसके लिए, फॉर एन सेल्स का ये करंट हो जाएगा। ठीक है, अब मैं यहाँ पे एक केस लेता हूँ कि मान के चलो कि जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो है, है ना, ये जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आपने लगाई हुई है, ये जितने भी सेल है ना सभी की इंटरनल रेजिस्टेंस से बहुत ज़्यादा बनती है। इस केस में अगर आप आर में एन आर ऐड करेंगे तो that is almost equal to R. जैसे पहले भी मैं अक्सर बोलता आया हूँ कि समुद्र के पानी में दो चार बाल्टियाँ और आप ऐड कर दी जाए तो आप ये नहीं बोल सकते कि समुद्र के पानी का लेवल जो है और बढ़ गया, आप बोलेंगे ऑलमोस्ट उतना ही है, है ना। तो यही चीज़ मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ this is N E R plus N R, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आर प्लस एन आर की जगह पे सिर्फ और सिर्फ आर लिखेंगे। तो मैं आर को अगर कम ले लेता हूँ, ई अपॉन आर हो जाएगा, एन तो ठीक है, ई अपॉन आर मीन्स एक सेल का current, current due to a single cell. तो इसका मतलब होगा जितने सेल आप लगाएँगे इस कंडीशन पे करंट बढ़ता जाएगा। लेकिन अगर कभी आपने जिस पे सेल का कॉम्बिनेशन अप्लाई किया है वो रेजिस्टेंस जो है सेल की रेजिस्टेंस से छोटी हो जाती है, तो इस केस में आर में एन आर, आप तो आर आपने बोला बहुत कम है, तो सेल की रेजिस्टेंस से एक्सटर्नल रेजिस्टेंस इतनी कम है कि टोटल रेजिस्टेंस सेल की ही ले लीजिए, है ना। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एन ई और आर प्लस एन आर की जगह पर भी एन आर, एन और N cancel, E upon R, E upon R आ जाएगा सिंगल सेल का करंट, है ना। तो जहाँ पे एक आप चीज़ नोट कर रहे हैं कि अगर हमें करंट को ज़्यादा करना होगा, है ना, बढ़ाना होगा, तो आप हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस से ज़्यादा ही होनी चाहिए, तभी करंट जो है उस सर्किट में ज़्यादा हो पाएगा। अदरवाइज़ अगर जब तक हमारे पास एक्सटर्नल रेजिस्टेंस सेल की रेजिस्टेंस से छोटी है तो चाहे दो सेल, तीन सेल, दस सेल, इवन सौ सेल भी लगाएँगे तो करंट उसमें एक सेल के बराबर ही आएगा, ज़्यादा सेल लगाने का फ़ायदा नहीं हो रहा है। इसी तरीके से मैं पैरेलल ग्रुपिंग की बात करता हूँ।
तो पैरेलल ग्रुपिंग में ये तो आपको पता ही है पैरेलल कैसे होता है। मान के चलिए पॉजिटिव नेगेटिव और ये इंटरनल रेजिस्टेंस है ना, और ये भी पॉजिटिव नेगेटिव, ये इंटरनल रेजिस्टेंस। इस केस में मैं क्या करता हूँ, सभी सेल की ईएमएफ एक जैसी रखता हूँ और सभी सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस और ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पे अप्लाई कर दिया ये कॉम्बिनेशन, है ना। तो जैसे ही आई, आई मैंने आपको बोला हुआ है कि पॉजिटिव टर्मिनल से ही करंट की शुरू करना, जहाँ से भी करंट आएगा, जहाँ पे भी, जहाँ के कंबाइन हो गया जे आई, और फिर जहाँ पहुँच के वो डिवाइड हो जाएगा, है ना। तो इस केस में टोटल ईएमएफ, तो टोटल ईएमएफ कितने आई, अगर मैं दो का केस ले रहा हूँ तो जो ईएमएफ तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड ही नहीं होता पैरेलल के केस में, है ना। लेकिन अगर हम बोलेंगे कि टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया सर्किट का, तो आर तो है ही है, अब आर में पैरेलल में रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, जितने इक्वल रेजिस्टेंस लगे हुए हैं उतने टाइम डिवाइड हो जाता है। तो जहाँ एक सेल का रेजिस्टेंस जितना है, दो सेल लगाए हुए हैं, डिवाइड बाई टू कर देंगे हम, है ना। आप I hope कि दिख रहा है आपको। तो यही चीज़ मैं अभी नेक्स्ट लेके चलता हूँ कि मान के चलिए इस टाइप के सर्किट में करंट कितना आ गया, तो current total EMF, total EMF तो ई है और टोटल हमारे पास ए, तो ये हमारे पास, लेकिन इसको ही मैं एन सेल के लिए लिखना होता है, फॉर एन सेल्स के लिए। तो मैं क्या लिखूँगा, तो चाहे सेल एन क्यों नहीं है, ई एम एफ ई रहेगा, आर तो सभी सेल के लिए एक ही रहेगा, सिर्फ फर्क आएगा तो जहाँ पे हमारे पास एन आ जाएगा, है ना। इसको मैं थोड़ा सा सॉल्व कर रहा हूँ, एन की मल्टीप्लाई इससे होगी और जो डिवाइड आएगा वो ऊपर चला जाएगा, तो ये N E it means N R plus R. तो ये एक पैरेलल में इस फार्मूले से करंट को आप निकाल सकते हैं। तो जहाँ पर भी मैं अगर ये केस ले रहा हूँ कि आर जो है वो एन आर से बहुत बड़ा है, है ना, तो इस केस में क्या हो जाएगा, आई जो है वो एन ई, जब आपने बोला कि आर बहुत बड़ा है, है ना, तो आर के साथ एन भी है तो ये और बड़ा हो जाएगा, तो उसमें आर ऐड करेंगे तो ये चीज़ ही रहेगी। तो इस केस में आप देखेंगे ये आ गया सिंगल सेल का करंट, सिंगल सेल का करंट। तो क्या देख रहे हैं आप कि पैरेलल में लगाना होगा तो इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो कम नहीं होनी चाहिए, उसको बड़ा करना होगा। अगर जब तक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बड़ी है तो करंट एक सेल के बराबर ही रहेगा। अगर मैं अभी ये करके देखता हूँ कि इंटरनल रेजिस्टेंस जो है, है ना, यहाँ ये सिर्फ आर ही था, तो मान के चलिए इंटरनल रेजिस्टेंस जो है अगर वो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जितनी भी है उस सर्किट की उससे ज़्यादा हो जाती है, इस केस में क्या हो जाएगा, आई हमारे पास उस समय आपने क्या करना है, एन ई और एन आर प्लस आर, अगर जे बहुत ज़्यादा है तो जे ही लिखेंगे। It means N E upon R, इसका मतलब हो गया एन टाइम्स करंट जो है सिंगल सेल के बराबर हो जाएगा, सिंगल सेल का करंट। तो इस केस में करंट जो है वो बढ़ रहा है। तो क्या कंक्लूजन देखा आपने, अगर सर्किट में करंट ज़्यादा चाहिए और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस अगर जब तक बड़ी है तो उनको सीरीज अरेंजमेंट में कर दीजिए, करंट बढ़ जाएगा। लेकिन अगर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो है अगर किसी तरीके से वो क्या हो गई, छोटी हो गई है ना, तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस छोटी होने से क्या हो जाएगा कि करंट हर हाल में आपको ज़्यादा करना होगा, तो उसको आपने पैरेलल सर्किट में लेना होगा। जब एन आर छोटी हो जाएगी तो हमारे पास पैरेलल सर्किट में देखो क्या हो जाता है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जब तक बड़ी है तब तक करंट जो है मैक्सिमम है सीरीज़ में, और पैरेलल की इसमें बहुत कम सिंगल सेल के बराबरी। और जब एक्सटर्नल रेजिस्टेंस छोटी हो जाती है, ठीक है, उस केस में आप उसे सीरीज़ के बजाय पैरेलल ले लें ताकि करंट हमारे पास फिर ज़्यादा हो जाए, राइट। तो अब मैंने एक मिक्स ग्रुपिंग ले ली। मिक्स ग्रुप में क्या किया, मान के चलो हर एक सेल की ईएमएफ मैंने ई ही रखी और आ, हमने एन ईएमएफ लगा दिए और एम एन एम रो में, है ना, मान के चलो एम रो में ली और हर एक रो में एन आपने ईएमएफ लगा दिए और सारा कॉम्बिनेशन जो है इसमें रेजिस्टेंस भी हो गया, पैर सॉरी सीरीज भी हो गया, पैरेलल भी हो गया, मीन्स मिक्स आ गया और सारा का सारा कॉम्बिनेशन सेल का मैं आर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पे शो कर दिया। तो इस केस में अगर हम देखेंगे कि टोटल एक रो एक रो की अगर हम बात करेंगे तो एक रो की इंटरनल रेजिस्टेंस कितनी होगी, तो इंटरनल रेजिस्टेंस, तो एक रो में एन सेल लगे हुए हैं वो भी सीरीज, तो it means N R हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमारे पास तो कितनी रो हैं, एम रोज हैं, तो उस केस में कितनी हमारे पास इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगी, तो वो तो पैरेलल में you know हमें रेसिप्रोकल करके करेंगे। It means one first row की रेजिस्टेंस प्लस सेकंड रो की रेजिस्टेंस प्लस ऐसे ही लास्ट वाली एम रो जो है उसकी रेजिस्टेंस। तो इस केस में जब आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो वो हमारे पास टोटल रो अगर एम ले रहे हैं, है ना, तो M divide by N R आ जाएगा और इंटरनल रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितनी हमारे पास आ जाएगी, एन आर अपॉन एम, ठीक है। लेकिन अगर मैं टोटल सर्किट की रेजिस्टेंस देखूं, total resistance of the circuit. तो एक सर्किट में क्या है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी है और उसमें इंटरनल रेजिस्टेंस का सम कर दो एन आर अपॉन एम, तो ये टोटल रेजिस्टेंस आ गई। अब हम देखेंगे कि इसमें टोटल ईएमएफ कितनी है, टोटल ईएमएफ है ना। अब एक रो की ईएमएफ जो है वो क्या हो जाएगी, एन टाइम ई हो जाएगी और बाकी वही रहेगी क्योंकि पैरेलल में तो it means N E हमारे पास टोटल ईएमएफ हो गया। देयरफॉर इस सर्किट में जो करंट आ जाएगा वो करंट कितना आना चाहिए, total EMF N E और total resistance R plus N R upon M. जब मैं एम की मल्टीप्लाई इससे भी करूंगा, डिवाइड बाई एम आएगा, डिवाइड बाई एम जो है ऊपर चला जाएगा, ऊपर आ जाएगा एम एन ई, नीचे आ जाएगा M R plus N R, है ना। तो इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से लिखता हूँ, M N E divide by M R N R. तो ये पूरा करंट आ रहा है इस कॉम्बिनेशन मिक्स जो ग्रुपिंग बनाई हुई है आपने और उसे आपने आर रेजिस्टेंस पे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पे अप्लाई किया है, उस समय करंट निकालने का हमारे पास ये फार्मूला आया, ठीक है। तो अब एक कंडीशन हमारे पास याद रखें, इस केस में तो कुछ ऐसा है नहीं कि मैक्सिमम करंट कब आएगा, मिनिमम कब आएगा। तो अगर हम मैक्सिमम और मिनिमम करंट निकालने की कोशिश कर रहे हैं तो देखिए तो कैसे उसमें हम रिलेशन इसको आगे लेके जाएंगे। मान के चलो कि हमारे पास इसमें करंट की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब ये चीज़ क्या हो जाए, मिनिमम हो जाए, है ना। तो I will be maximum when M R plus N R क्या हो जाए, will be minimum, क्योंकि रेसिप्रोकल में है, जितना ये कम होगा उतना ही ये ज़्यादा जाएगा, will be minimum. अब हमने थोड़ा सा इस पे लेके चलना है, तो हमने क्या किया, ये M R plus N R को मैंने कुछ इस तरीके से लिखा, इस पे मैंने अंडर रूट भी डाल दिया, उस पे स्क्वायर भी कर दिया, ठीक है, तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये आ गया। फिर मैं क्या करूँगा, इसमें two time under root M R और एन आर ऐड भी किया और उतने टाइम दोनों की प्रोडक्ट जो है एन स्मॉल are, दोनों की प्रोडक्ट जो है वो माइनस भी की। क्यों किया, क्योंकि ये यहाँ तक हमारा एक फार्मूला बन जाएगा, क्या बन जाएगा, एम आर और अंडर रूट में एन आर, इसका होल स्क्वायर, क्योंकि इसका होल स्क्वायर करेंगे, पहली टर्म का स्क्वायर दूसरी टर्म का स्क्वायर टू ए बी, और साथ में ये एम आर और एन आर, ये चीज़ हमारे पास यहाँ पे रखेगी। तो जैसे आप देखिए कि हमारे पास जो है, अगर ये टर्म, ये टर्म किसी तरीके से, ये तो ऑलरेडी ही छोटी टर्म है, ये टर्म हमारे पास क्या हो जाए, है ना, अगर ये टर्म हमारे पास आ, हम जीरो ले लें, किसी तरीके से इसको जीरो बना दें, तो हम उस समय हमारे पास क्या हो जाएगा, एम आर एन आर जो है उसकी वैल्यू मिनिमम आ जाएगी, जो आप ये चीज़ निकाल रहे हैं, है ना। ये किसके बराबर आ रहा है, इसके बराबर। किसी तरीके से ये टर्म अगर आप जीरो ले लें तो हमारे पास क्या हो जाएगा, एम आर एन आर की वैल्यू मिनिमम हो जाएगी, है ना। तो मैं अगर लिखता हूँ M R plus N R, है ना, ये बिल भी हमारे पास मिनिमम कब आएगी, जब एम आर एन आर, है ना, ये जीरो हो जाएगा। मतलब इसको हम लेना स्केयर की जरूरत नहीं, जब ये जीरो होगा तो ये ऑटोमेटिकली स्केयर करेंगे, वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया हम ये चीज़ लेके चल रहे हैं कि M R plus N R zero, जब आप इसे आ, क्या करेंगे आ, बेटा इधर माइनस, ये माइनस वाली टर्म लें, अगर ये इसके साथ जोड़ा तो ये प्लस रखें आप, ठीक है। ये देखो पहली टर्म उसके, दूसरे टर्म उसके माइनस, इसको आपने इसके साथ मिलाया, इसे प्लस रखें, है ना, क्योंकि हमें जब इक्वल चाहिए, अगर ये प्लस वाला साइन लेता है तो माइनस हो जाएगा। तो जब हम बोलेंगे ये चीज़ मिनिमम कब आएगा, जब ये चीज़ इसको मिनिमम जीरो हो जाए, तो इसको आप जीरो रखें, जीरो रख, इसका मतलब हो गया एम आर, अब आप दूसरी दूसरी साइड ले सकते हैं एन आर, अंडरूट और अंडरूट कैंसिल हो गया हमारे पास, it means M R is equal to N R. अगर जहाँ पे मैं आर निकालूं तो ये N divide by M R, मान के चलें कि जितनी हमने रो ली उतने ही कॉलम लिए थे, तो ये are is equal to R हो जाएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपके सामने आ रहा है कि अगर हमारे पास इंटरनल रेजिस्टेंस, जो भी आपने ये सेल लगाए हुए हैं मिक्स करके, इन सभी सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस अगर किसके बराबर हो जाए, जिस पे अप्लाई किया उसके बराबर हो जाए, तो उस केस में इस सर्किट से मैक्सिमम करंट चलेगा। जहाँ कोई ये नहीं है कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बड़ी हो जाएगी इंटरनल से या इंटरनल बड़ी हो जाएगी एक्सटर्नल से, वो कोई दो केस हम नहीं ले रहे हैं, हम इस तरीके से लेके चल रहे हैं। उस केस में हमारे पास करंट जो है सबसे मैक्सिमम चलेगा। तो इसके साथ साथ एक हमारे पास और टॉपिक रहा जहाँ पे एफिशिएंसी ऑफ the cell निकालनी होगी। तो देखिए कैसे निकालनी है, है ना, कितना इफेक्टिव है सेल। तो किसी भी चीज़ की जब आपने एफिशिएंसी निकालते हैं तो output power divide by input power ही लिखते हैं, है ना। Output power it means current चल रहा है तो अभी तो आउटपुट हुई वी आई, इनपुट पावर तो E I, it means V upon E, और वी जो है वो आर आई, ई जो है उस समय टोटल हमारे पास रेजिस्टेंस में इंटरनल रेजिस्टेंस भी लेते हैं और ये आई, तो ये एक फार्मूला हमारे पास निकल गया कि अगर हमें सेल को चेक करना हो कि कितना इफेक्टिव है वो, तो ऑप्शन से निकालने के लिए आर, आर प्लस आर, है ना। अब अगर हमें पता है फॉर मैक्सिमम करंट के केस में अभी आपने पढ़ा, मैक्सिमम करंट तब आता है जब इंटरनल और एक्सटर्नल इक्वल हो जाते हैं, है ना। जब मैं एक्सटर्नल और इंटरनल इक्वल कर देता हूँ तो देखिए ये क्या बन जाएगी, अब आर, तो ये हमारे पास टू आर, आर की जगह भी कैपिटल आर लिखें तो it mean one by two, one by two का मतलब हो गया फिफ्टी परसेंट, है ना। इसका मतलब हो गया कि जो सेल जो है उसकी एफिशिएंसी जो है कितनी बन जाती है, फिफ्टी परसेंट बन जाती है when it is delivering maximum current, है ना। Delivering maximum current means delivering maximum power. तो जब सेल जो है अपने मैक्सिमम, समझो जिस समय सेल से मैक्सिमम करंट जा रहा है उस समय वो उसकी इफेक्टिवनेस जो है, उसकी एफिशिएंसी जो है वो फिफ्टी परसेंट कम हो जाएगी। अब मैं एक इस पे एक क्वेश्चन अब लिख के चल रहा हूँ, थोड़ा सा आप एक चीज़ और याद रखें, हमारे पास अगर ज़्यादा सेल्स लगाए हुए हैं आपने, है ना, तो सेल्स अगर आपने सीरीज़ में लगाए हैं उस समय उनकी पावर को आपने क्या करना, पावर को ऐड करने के लिए आप, अ, रेसिप्रोकल तरीके से, रेसी पी आर ओ रेसिप्रोकल वे से उनको ऐड करें, है ना। अगर एक सेल की पावर पी वन, दूसरे सेल की पावर पी टू, अगर वो सारे सीरीज में है तो रेसिप्रोकल तरीके से ऐड करें तो इफेक्टिव पावर निकल आएगी। लेकिन अगर सेल जो है सीरीज के बजाय अगर वो पैरेलल में है तो तब अगर इफेक्टिवनेस पावर निकालनी होगी तो उस समय आप उसे डायरेक्ट ऐड कर दें। ये चीज़ भी आप अपने दिमाग में रख के चलें, राइट। तो मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूँ कि मान के चलिए कि ये हमारे पास, अ, एक हीटर है, है ना, ये हीटर, और इसकी रेटिंग क्या है, 220 वोल्टेज 300 वाट की इसकी रेटिंग है। और मैं एक और हीटर ले लेता हूँ उसे नंबर वन, तो ये मैं एक और हीटर ले लिया, इसकी रेटिंग भी मैं 220 वोल्टेज, लेकिन इसकी पावर, तो इस हीटर का नाम एच टू बोल देता हूँ, ठीक है। अब आपको बताना है कि अगर हम क्या किया जाए कि, अ, इनको दोनों को सीरीज में जोड़ा जाए, है ना, तो तब कौन सा हीटर ज़्यादा, अ, हीट प्रोड्यूस करेगा, है ना।
Which heater will produced more heat, mean dissipate more power when connected in, पहला केस कि अगर सीरीज में कनेक्ट करें तब, और दूसरे केस में आपने पैरेलल के केस में भी आपने निकालना है, when parallel connect करें, है ना, when connected to series and parallel to the same. तो सेम वोल्टेज पे ही 220 वोल्टेज पे, है ना, ये इसकी रेटिंग है। अब मुझे बताना होगा कि अगर इनको सीरीज कनेक्ट करें तब इनमें से कौन सा हीटर ज़्यादा हीट देगा, अगर इन पैरेलल कनेक्ट करें तब इनमें से कौन सा ज़्यादा हीटर हीट देगा। एक जे और थोड़ा सा पेज बचा हुआ तो मैं एक और न्यूमेरिकल जहाँ लिखता हूँ। अब मान के चलो कि हमारे पास एक बल्ब है, तो ये हमारे पास एक बल्ब है, है ना, ये बल्ब, तो इसकी कोई भी वाट है, कोई भी पावर वाटेज है इसकी, पावर है इसकी। अगर इस समय इस बल्ब से करंट को रिड्यूस हो जाता है, बिजली कम होने से, मान के चलो करंट रिड्यूसेस बाय 25% है ना, जो भी इसमें इस समय करंट जा रहा है, मान के चलो इसमें I current जा रहा है, और अचानक क्या होता है कि करंट जो है 25% वैल्यू आई से कम कर जाता है, है ना। तो आपने बताना है उस समय क्या होगा, what power will be, what power will be dissipated in it, ठीक है। तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर आपको 43.75% निकलना चाहिए, ठीक है। आप इनको ट्राई करिए। Thank you very much.